गाइस, एजुकेशन की फील्ड में एक बहुत ही बेहतरीन व्यवस्था सिस्टम जो है वो शुरू हो रहा है academic bank of credit का। आप जो है पढ़ेंगे एक पर्टिकुलर, जैसे आज की डेट में जनरली क्या होता है कि आपने जैसे एक कॉलेज को ज्वाइन किया, राइट, तो आपने कॉलेज में तीन साल, चार साल या पांच साल की जो है पढ़ाई करने के लिए कोर्स जो है वो आपने ज्वाइन किया। Let's say अपन एग्जांपल के तौर पर तीन साल का आपका ग्रेजुएशन है, तो इसमें क्या हो रहा है कि आपको इसी कॉलेज से जो है वो तीन साल पूरे कंप्लीट करने हैं। अगर आप बीच में ड्रॉप आउट कर दोगे और फिर कुछ समय बाद फिर आप सोचोगे कि दूसरे कॉलेज में आपको ज्वाइन करना है, तो आपको फिर से स्टार्टिंग से ही शुरू करना पड़ेगा, राइट। तो ये सीन हम लोग को देखने को मिलता है, राइट। तो जनरली यही होता है ना कि जैसे कि आपने एक कॉलेज को ज्वाइन किया, आपने जैसे मान लेता हूँ दो सेमेस्टर करने के बाद आपने कॉलेज को छोड़ दिया, फिर आप दूसरे कॉलेज में जाते हो तो दूसरे कॉलेज में आपको फर्स्ट सेमेस्टर से ही शुरू करना पड़ेगा, है ना, क्योंकि दो तीसरे सेमेस्टर से आप बैठ सकते नहीं हो, मान्यता ही नहीं दी जाएगी आपको, क्योंकि आपकी डिग्री पूरी नहीं हुई है, इनवैलिड जो है वो आप हो जाएगी आपकी, ड्रॉप आउट आप कहलाओगे। तो अब जो सीन शुरू हो रहा है उसमें एक ऐसा एजुकेशन में रिफॉर्म लाया गया है, सुधार लाया गया है, जिसमें एक स्टूडेंट जैसे let's say कि तीन साल का उनका कोर्स है, दो साल उन्होंने कंप्लीट कर लिया बट वो उन्होंने ड्रॉप आउट कर लिया किसी वजह के चलते, फिर कुछ सालों बाद उनको दोबारा से ज्वाइन करना है किसी और इंस्टीट्यूट में, तो वो तीसरे साल यानी कि अपना फाइनल ईयर बस जो है वो करेंगे और फिर उसके बाद फाइनल ईयर करने के बाद वो ग्रेजुएट कहलाएंगे, यानी कि फिर से उनको अपनी पढ़ाई स्टार्टिंग से शुरू नहीं करनी पड़ेगी, जहां से उन्होंने छोड़ा है वहीं से वो अपनी पढ़ाई शुरू कर लेंगे। तो इसी चीज पर अब रिफॉर्म्स लाया गया, सुधार लाया गया, आगे बढ़े हम लोग। बताया जा रहा है कि सरकार ने IITs, IIM, Indian Institute of Technology, Indian Institute of Management और भी काफी सारे जो इंस्टीट्यूट्स हैं नेशनल इंपॉर्टेंस के, इंस्टीट्यूशन ऑफ नेशनल इंपॉर्टेंस, राष्ट्रीय महत्व के, और भी काफी सारी अन्य संस्थाएं जो हैं, इन्हें academic bank of credit framework के अंडर रख दिया है, जिसमें अब स्टूडेंट्स अपने 50% तक के कोर्स एक इंस्टीट्यूट से कर सकते हैं और रिमेनिंग 50% का कोर्स दूसरे इंस्टीट्यूट से कर सकते हैं। तो बहुत बेहतरीन सी चीज है। अभी मतलब कि अभी जो फ्रेमवर्क लाया गया है वो 50% का है, मतलब कि एक स्टूडेंट अपने 50% कोर्स जिस इंस्टीट्यूट में वो एनरोल्ड है उससे करेंगे और बाकी पढ़ाई को छोड़ने के बाद जब वो रिज्वाइन करेंगे तो रिमेनिंग 50% वो अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू कर सकते हैं। तो ये है academic bank of credit, जिसके बारे में अभी हम लोग समझेंगे। और आपको बता दें academic bank of credit का रिफॉर्म जो लाया गया है वो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 के तहत लाया गया था। और academic bank of credit है क्या, तो इसे सेटअप किया यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन के द्वारा, ugc के द्वारा, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग के द्वारा, और abc के अंडर यानी कि academic bank of credit जिसे हम लोग abc कह रहे हैं, तो abc के अंडर स्टूडेंट जो है उन्हें मल्टीपल एंट्री और एग्जिट ऑप्शन दिए जाएंगे, राइट। किसी भी छात्रों के लिए किसी भी पाठ्यक्रम में प्रवेश करने और उसे पूरा करने के कई विकल्प दिए जाएंगे। इससे स्टूडेंट जो होंगे वो जैसे बीच में ही एक डिग्री या एक कोर्स को छोड़कर करस्पॉन्डिंग सर्टिफिकेशन जो है वो ले सकेंगे और बाद में अपनी स्टडीज को जो है वो फिर से एक पर्टिकुलर टाइम पर दोबारा से शुरू कर सकेंगे और वो वहीं से शुरू करें, कर, कर सकेंगे जहां से उन्होंने अपनी स्टडीज को छोड़ा है। और इसमें स्टूडेंट्स को भी फ्लेक्सिबिलिटी मिलेगी कि वो स्टूडेंट जो है वो इंस्टीट्यूट्स के बीच में भी जो है वो जो है वो यानी कि एक इंस्टीट्यूट को छोड़कर दूसरे इंस्टीट्यूट पे जो है वो वो कर सकते हैं, पढ़ाई अपनी कंटिन्यू कर सकते हैं। ऐसी फ्लेक्सिबिलिटी भी होगी। जैसे कि उन्होंने एक इंस्टीट्यूट से एक कोर्स किया, मान लेते हैं एक कोर्स को पचास परसेंट तक उन्होंने पूरा कर लिया, फिर उनका मन करा किया चलो दूसरे कोर्स को कर लेते हैं, दूसरे कोर्स को इन्होंने हंड्रेड परसेंट कर लिया और फिर जिस कोर्स को पचास परसेंट पे छोड़ा था उस कोर्स को वहीं से ये शुरू कर सकते हैं। तो ऐसी और दूसरे इंस्टीट्यूट्स पर भी शुरू कर सकते हैं, ऐसी फ्लेक्सिबिलिटी स्टूडेंट्स को मिलेगी। बट सवाल ये उठता है कि ये पूरी प्रक्रिया कैसे कार्य करेगी, राइट, इसकी कार्यविधि क्या होगी, कैसे ये काम करेगा। तो एबीसी जो होगा गाइस, ये रिकॉर्ड मेंटेन करेगा एकेडमिक क्रेडिट्स का, स्टूडेंट के एकेडमिक क्रेडिट्स, और it will not accept any credit course document directly from the student for any course they might be pursuing। यानी कि स्टूडेंट से डायरेक्टली जो है वो नहीं मांगा जाएगा कि आप आपके क्रेडिट्स क्या हैं। वो ऑब्वियसली बात है, आपको पता है स्टूडेंट तो फिर आप झूठ ही बोल देंगे, बोलेंगे जहां उनने पच्चीस परसेंट पढ़ाई की होगी बोलेंगे कि नहीं हमने तो पचहत्तर परसेंट करी है, सिर्फ पच्चीस परसेंट हमारा बचा है, हमें डिग्री दे दो पच्चीस परसेंट कराने के बाद। बट ऐसा नहीं है, स्टूडेंट से डायरेक्टली नहीं मांगा जाएगा। It will only from the higher education institutes who will have to make deposit in students account. सिर्फ एबीसी के अंदर जो जिस भी इंस्टीट्यूट्स की अगर हम लोग बात करें, अगर स्टूडेंट चेंज होते हैं तो वो इंस्टीट्यूट जो है वो स्टूडेंट की क्रेडिट प्रोफाइल मेंटेन करेगा, क्रेडिट प्रोफाइल स्टूडेंट की, राइट, कि स्टूडेंट ने कितना वो किया है और उसके क्रेडिट स्टूडेंट के क्रेडिट अकाउंट में जो है ये डाल दिया जाएगा। तो मतलब कि पूरी चीज डिजिटलाइज की जाएंगी, इसी से लाभ होगा। और एबीसी जो है वो हेल्प करेगी, मतलब कि ये फ्रेमवर्क हेल्प करेगा क्रेडिट वेरिफिकेशन में, यानी कि इंस्टीट्यूट के साथ स्टूडेंट के क्रेडिट को वेरीफाई करेगा, क्रेडिट एक्यूमुलेशन में हेल्प करेगा, राइट, उसको जमा करने में, क्रेडिट ट्रांसफर करने में, स्टूडेंट्स के क्रेडिट निकालने में और स्टूडेंट्स को प्रमोट करने में, राइट, यानी कि उसकी स्टडीज को कंटिन्यू करवाने में हेल्प करेगा। तो ये इस प्रकार का फ्रेमवर्क जो है वो तैयार किया जा रहा है और इस पर अब आईआईटी, आईआईएम्स जो है वो काम और, और भी दूसरे हमारी कंट्री के जो इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूट्स हैं, institute of institute of national importance वाले जो इंस्टीट्यूट्स हैं, राष्ट्रीय महत्व के अन्य संस्था जो है, तो वो भी अब इसी फ्रेमवर्क एबीसी फ्रेमवर्क के तहत जो है वो ऑपरेट करेंगी। Academic bank of credit, याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है एजुकेशन रिफॉर्म को लेकर।